हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel top education port पर। तो आज हम सवाई माधोपुर और करौली जिले का पुनर्गठन कर बनाया गया नया जिला गंगापुर सिटी के बारे में पढ़ेंगे। नवगठित गंगापुर जिले में सात तहसील हैं: गंगापुर सिटी, तलावड़ा, वजीरपुर, बामनवास, बरनाला, टोडा भीम और नादौती। गंगापुर जिले का इतिहास। गंगापुर की स्थापना राजा कुशलीराम हल्दिया परिवार ने की थी, जिन्होंने मूल रूप से इसका नाम कुशलगढ़ रखा था। बाद में उन्होंने गंगा देवी का मंदिर बनवाया और उसके नाम से गंगापुर नाम कर दिया, जबकि अंग्रेजी शासनकाल में अंग्रेजों ने इसे सिटी जोड़ा और इसलिए इसे गंगापुर सिटी के नाम से जाना जाता है। गंगापुर जिले के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य। सन 1905 में बड़ौदा बम्बई रेलवे की बड़ी रेल लाइन गंगापुर सिटी में डाली गई थी। यहाँ पर जगदीश जी का मंदिर नादौती में बना हुआ है, जहाँ श्रावण अमावस्या को मेला भरता है। गंभीरी नदी का उद्गम नादौती की पहाड़ियों से होता है। धुंधेश्वर महादेव चौक वाले बालाजी मंदिर एवं कल्याण जी का मंदिर गंगापुर सिटी में स्थित है। धुपेश्वर झरना भी यहाँ पर स्थित है। धुंधेश्वर महादेव मंदिर का इतिहास महाभारत काल से जुड़ा हुआ है। पांडवों अपने अज्ञातवास के दौरान पांडवों ने यहाँ पर भगवान शिव की पूजा की थी। मंदिर में गोविंद देव जी की मूर्ति स्थित है। ऐसा माना जाता है कि जयपुर राजघराने ने जयपुर में गोविंद देव मंदिर की स्थापना की थी, उसी दिन यहाँ पर मूर्ति की स्थापना भी की थी। नादौती जयपुर के महाराजा पृथ्वीराज के वंशजों से जुड़ा हुआ है। यहाँ का किला 1500 ईस्वी में ठाकुर हरिदास जी द्वारा बनाया गया था। तो दोस्तों, गंगापुर सिटी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें इतनी ही हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।